कलिररी चैलेंज में आपका स्वागत है दोस्तों, प्लीज मेरे लेक शानदार केक तयार करो जरूर बनाएंगे सबसे पहले मैं मेंधक पोशन वाला अपना फेवरिट बर्तन लूँगी ओ, कैसी बद्गुआरी है किवल एक चीज की कमी है, वह है गमी आइस की यह मेरे किचन के सबसे दराबनी बेंजिनों में इसे एक है जरूरी बात यह है कि सामगरी को मिक्सर से अच्छी तरह मिला ले बढ़ियां डो बनाने के लिए इससे सबसे तेज स्पीड में चालू करना है चलो इसे ओन किया, अब इसे मिक्स करती हूँ बहुत बढ़ियां, अब मैं इसे साचे में डाल सकती हूँ और अपनी फेवरेट इलेक्रिक कुर्सी पर आराम कर सकती हूँ चलो थिंग, चलो करो ओ, हाँ, मेरे रोंगपे खड़े हो गए हैं मानू इनीड मुझे गुदगुदी कर रही हो करेंट की वज़े से एक स्वादिस्ट फुला हुआ स्पंज केक तैयार हो गया है जिसका अपयोग मैं जेस के लिए सबसे स्वादिस्ट केक बनाने में करूंगी इसमें तीन पढ़ते होंगी मीठी, ब्लूवेरी क्रीम और ही मेरी सेक्रेट सामगली मुझसे पूछना मत की क्या है मैं किसी को नहीं बताऊंगी ठीक है, ठीक है, मैं आज दयाली हूँ इसलिए मैं अपने पत्ते खोलूँगी या एक मीठा बेरी सिरफ है जिसका स्वाद लाजवाब है जिसका मतलब है कि या केक तुम्हारे जीवन का सबसे अच्छा केक होगा बॉन एपिटी मुझे केबल चॉकलेट पसंद है इसलिए मैं इसे पिग लाऊंगी और अपने बेहन को सोपर मेगा चॉकलेट केक खिलाऊंगी मैं जानती कि उसे भी मेरी तरह मीठी मीठी चीज़े पसंद है वाव मैंने बहुत अच्छा डोब बनाया है बस इसके जमने तक का इंजार करना होगा तुम्हारा कैसा चल रहा है शैफ बहुत कम लोग जानते हैं कि केक की सफलता का राज उसकी क्रीम में छिपा है स्वादिस्ट हवादार क्रीन चीज तयार करने के लिए हमें इसे मिक्सर से फैट ना होगा लेकिन वेंज्डे की तरह हाई स्पिड में नहीं बलकि धीमी गती से ओ, ये कितना सुन्दर है क्या सुन्दरता है इसकी सुगन पूरी किचिन में भर गई है अब बैटर को जैस के पसंद की तरह रंगीन बनाने के लिए उसे पैन में मिलाने का समय आ गया है वाओ, दीखो ये कितना अच्छा है वाओ, मैंने कितना स्वादिश केक बनाया है इसे देखते हैं मेरे मूँ में पानी आ गया मैं इसे पूरा खा सकती हूँ लेकिन मैं इसे बेबी के लिए बचा कर रखूँगी और इसमें न्यू चेला मिलाओंगी जब अपने फेबरिट पेश्ट का स्वाद चखेगी तो खोश हो जाएगी वाओ, दीखो, मैंने इस अच्छी से डाला है अपसोस है कि मेरे पास स्प्रिंकल्स नहीं है लेकिन हम रंगीन कैडी जोर सकते हैं यह बहुत सुन्दर और स्वादिश्ट होगा तुमारा क्या कहना है शेफ? तुम बिल्कुल सही कह रही हो अब मेरे लिए सजावट के बारे में सोचने का समय आ गया है मेरे पास चुनने के लिए दो स्वादिश्ट पेश्ट है लेकिन चुनना क्यों है जब दोनों को एक साथ डाल सकते हैं यह और भी अच्छा होगा अगर हम रेंगो के सभी रंगों का उप्योग करें अब यह तयार है बॉन एपितीद कमेंस में लिखी कि आप किस केक को ओट देते हैं हमारे पास वेंस्टे का जेली आई केक है शैप का बनाया एक अगुत मीठा मास्टर पीस और बेहन ब्रिटनी का बनाया हुआ स्वादिस्ट चॉकलेट केक है वाव कितना अच्छा है यह केक थोड़ा गंदा लग रहा है लेकिन मुझे आसा है कि यह स्वादिस्ट होगा बुरा नहीं है मुझे यह पसंद है बहुत अच्छा बैन्यवाद और यहाँ क्या है मैंस्डे का केक डरामना है लेकिन शैफ का केक बहुत बढ़िया है मैं उसके साथ शुरू करूंगी वाव वाव क्या सुन्दर कट है यह बिल्कुन वैसा केक है जैसा मैं चाहती थी हो और वाव भी चॉकलेट की साथ वाव यह कमाल का है तो मैं यह पसंद आया लॉलिपॉप ट्राइ करो वाव यह स्वादिस्ट है इतनी अच्छी रेटिंग के लिए धन्यवाद मेरे केक के बारे में क्या ख्याल है ममी यह आखे गमी है लेकिन फिर भी मुझे इससे डर लगता है मुझे लगता है कि वेंस्टे का खाना बहुत स्वादिश बनता है इस केक को चक्कर देखना चाहिए वाव बहुत बढ़िया इस केक का स्वाद बहुत अच्छा है मैं बहुत खोश हूँ पर जीत किसे देनी चाहिए यह चुनाव आसान नहीं है जीत रही है मैं वेंस्डे धन्यवाद आपका अगला टास्ट मिल्क शेक है मिठे केक के बाद मुझे बहुत प्यास लग गई है यह असान है मैं केवल ताजे फल के साथ ट्रिंक बनाती हूँ इस टोकरी में वो सब कुछ है जो मुझे चाहिए सबसे पहले पकी हुई स्ट्रॉबेरी पहले इसे काट लेती हूँ स्ट्रॉबेरी कॉक्टिल सामानी है तुम क्या कह रहे हो थिंक? आच्छा आइडिया है शेफ की टोकरी में मेरी फेवरिट बेरी होनी चाहिए उसे जल्दी से यहां लाओ शाबास थिंक और यहां ब्लूबेरी है मैं ऐसा कॉक्टिल बनाऊंगी कि सभी हैरान रह जाएंगे रेसिपी आसान है सबसे काली ब्लूबेरी बर्फ से भी सफेद दूद और थोड़ा सा जादू हाँ, चलो क्रीमे शेक बनाते हैं चुनाती जीतने के लिए मुझे इस द्रिंक की जरुवत है अद्बुद बस एक स्ट्रॉ की कमी है यह हुई न बात हमने स्ट्रॉबेरी को काटा और मेरी टोकरी कहा है मुझे बाकी चीजों की जरुवत है हाँ, जब तक शैप का ध्यानी धर नहीं है हम शरारते कर सकते है और उसकी साची चुरा सकते है अरे नहीं, मेरे साची वो कहा गया है कितना मज़ेदार अब समय आ गया है कि मैं ज़ेश के लिए कॉक्टिल बनाओ साचों में दूर डाले अलग-अलग रंगों की स्वादिश सिरब डाले और अब इसे अच्छे से मिलाएंगे ये रहे सिरब और आब इसे अच्छे से मिला देते हैं हाँ, और शैप को जरावी संदे नहीं होगा अरे नहीं, क्या मुसिबत है मैं बेरीज और मोर्स के बिना क्या करूंगी क्या मिस्ट्री है, सब गायब हो गया शैप, इतना डरों मत, मेरे पास तुम्हारे साचे है ठीक है, मैं गुसा नहीं हो रही हूँ ये एक मास्टरपीस बनाने का समय है, चुनोती स्विकार है मेरा कॉक्टिल अनानास होगा और मैं इसे सीधे क्रस्ट से बनाऊंगी ये अच्छाइकें ब्लेंडर डाल सकते हैं और स्मूर्डी बना सकते हैं हाँ, ऐसे आप इसमें स्ट्रॉबेरी डालेंगे बढ़ियां लेकिन कुछ कमी है मुझे लगता है कि मेरे पास एक बैक अप प्लान है नई, क्याचिप नहीं ब्रेट भी नहीं चलेगा शायद मेरे पास कुछ और दिल्चस्प हो वाव, मुझे लगता है कि वह मिल गया और यहाँ कीवी और संत्री का मेरत तयार कटो रहा है कौकेल को सजाने का समय आ गया है कितना सुन्दर है जबकि जैस विनर चुन रही है आप कामेंट्स में उनके लिए वोट कर सकते है अपने उत्तर के साथ कामेंट्स को लाइक करे आए देखे कि किस उत्तर को सबसे अधिक वोट मिलते है और उसे पिपल्स च्वाइस आवार्ट दे और एक नया स्वाद बन रहा है बहुत बढ़िया यह बहुत स्वादिस्ट है मुझे पसंद आया ये अर तुमने क्या बनाया है वेंजडे तुम हैरान रह जाओगी दिल्चस मुझे को जानी पेचानी गंदारी है अरे अचानक मेरे रोंग्टे क्यों खरे हो रहे है ओ यह ग्रेमेश शेक है वाव बढ़िया शावास वेंजडे धन्यवाद धन्यवाद तुम्हें पसंद आया आपने क्या किया है शाय मैं अभी तुम्हें ये देती हूँ जल्दी करो और मेरी ट्रॉपिकल स्मूधी का आनन लो धन्यवाद कितना जूसी है तुम्हें पसंद आया हाँ बहुत सच में तुम्हें भी चक्ती हूँ वाव बढ़िया हे दर्शकों हमें जीत किसे देनी चाहिए मुझे स्ट्रॉबेरी बहुत पसंद है यह कमाल का है बस तै हो गया आप जीत रही है शेफ ओ वाव हुरे धन्यवाद जैस मैंने कितनी मेहनत की थी कामेंस में बोट देने वाले सभी लोगों को बहुत धन्यवाद आप जिस उत्तर से साहमे थे उसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले फिर मिलेंगे दोस्तों